हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Mishra pharmacist पे। आज हम बात करेंगे diclofenac tablet के बारे में, इसके क्या यूजेस होते हैं, क्या डोज होती है और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें क्योंकि वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है। diclofenac का इस्तेमाल दर्द से राहत पाने के लिए किया जाता है। Diclofenac हेडेक, मसल्स पेन, दांतों में दर्द और कमर में दर्द, माइल्ड माइग्रेन एंड ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी समस्याओं में होने वाले दर्द में यह टैबलेट बहुत ही आराम देती है। यह टैबलेट सूजन में भी आराम देती है। अब हम जानते हैं diclofenac कैसे काम करती है। diclofenac ब्लॉक करती है सर्टेन केमिकल मैसेंजर्स के रिलीज़ को, जो पेन और इन्फ्लामेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अब हम जानते हैं diclofenac से होने वाले कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में, जैसे जी मितलाना इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं। जी मितलाना, उल्टी होना, दस्त, पेट में दर्द, भूख न लगना, सीने में जलन और इसके कई कॉमन साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं diclofenac tablet के। अब हम जानते हैं किन किन लोगों को diclofenac का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति अल्कोहल मतलब शराब पीते हैं उन्हें यह टैबलेट डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए और जो महिला प्रेग्नेंट हैं उन्हें भी यह टैबलेट बिल्कुल ही नहीं लेना चाहिए। किडनी और लीवर जैसी समस्याओं से परेशान व्यक्ति को यह टैबलेट का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। diclofenac का इस्तेमाल हमेशा खाना खाने के बाद ही करना चाहिए। diclofenac का इस्तेमाल ज़्यादा लंबे समय तक करने से लीवर और किडनी पे असर डालती है ये टैबलेट, तो ज़्यादा लंबे समय तक ये टैबलेट को नहीं लेना चाहिए और लेते भी हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लेते रहें। अब हम बात करते हैं इसके डोजेस के बारे में। एडल्ट्स के लिए रिकमेंडेड डोज 50 mg होता है। ध्यान रहे, पहली और दूसरी डोज के बीच में समय का अंतर 4 घंटे का होना चाहिए। मतलब दूसरी डोज तब ली जा सकती है जब पहली डोज और दूसरी डोज में 4 घंटे का अंतर हो जाए। दोस्तों, किसी भी मेडिसिन का इस्तेमाल बिना डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। दवाइयों की आधी अधूरी जानकारी हानिकारक साबित होती है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और किसी भी मेडिसिन के बारे में यूजेस, साइड इफ़ेक्ट के बारे में पता करना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। Thank you for watching.